Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HP forest guard के फुली सॉल्व क्वेश्चन पेपर को। तो ठीक है ना, इसमें प्रयास किया गया है कि सभी उत्तर सही हों, फिर भी अगर आपको लगता है कि किसी प्रश्न का उत्तर गलत दिया गया है तो आप अवश्य कमेंट कीजिएगा, उसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे कहाँ से प्रश्न गलत होता है। ठीक है ना, तो जो ये प्रश्न पत्र है इसकी सीरीज़ है बी। यहाँ पर आपको बता दूँ बी सीरीज़ का प्रश्न पत्र है ये। जो अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप इस साइट में जाइए, वहाँ पर आपको इसका फुल पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो पहला है ये सेक्शन है इंग्लिश का। यहाँ पर जो पहले प्रश्न का सही उत्तर होगा तो वो हो जाएगा ऑप्शन बी, सेकंड का हो जाएगा डी, थर्ड क्वेश्चन है इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, फोर्थ का हो जाएगा ऑप्शन सी, फिफ्थ का हो जाएगा ऑप्शन ए, सिक्स्थ का हो जाएगा ऑप्शन बी, सेवन्थ का हो जाएगा ऑप्शन ए, एट्थ का हो जाएगा ऑप्शन डी, नाइन्थ का हो जाएगा ऑप्शन बी, टेंथ का हो जाएगा ऑप्शन सी, इलेवेंथ का हो जाएगा ऑप्शन सी, ट्वेल्व का हो जाएगा ऑप्शन ए, थर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन बी, फोर्टीन का हो जाएगा सी, फिफ्टीन का बी। आगे है, जब कोई रोगवाहक सूक्ष्मजीव हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो हमारा शरीर आक्रमणकारी से लड़ने के लिए क्या उत्पन्न करता है? तो ये करता है एंटीबॉडीज़। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो होना था विकल्प ए। अगला क्वेश्चन है बत्तीस, निम्नलिखित में से कौन संगमरमर कैंसर के लिए जिम्मेदार है? तो ये हो जाएगा एसिड रेन, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री, इसमें पूछा गया है लाइटनिंग कंडक्टर एक उपकरण है जिसका उपयोग निम्नलिखित में से किसकी सुरक्षा के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है इमारतों को बिजली के प्रभाव से बचा बचाने के लिए। तो थर्टी थ्री का सही ऑप्शन हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त शर्करा के स्तर की मात्रा डैश हार्मोन द्वारा नियंत्रित की जाती है। तो ये होगा ऑप्शन बी इंसुलिन के द्वारा। थर्टी फोर का ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है थर्टी फाइव, इसमें पूछा गया है फलीदार पौधों की जड़ ग्रंथियों में पाए जाने वाला राइजोबियम बैक्टीरिया डैश है। तो यहाँ पर मुझे लगता है ऑप्शन सी या डी इनमें से एक होगा। ठीक है ना, ऑफिशियल आंसर की का वेट करते हैं। आगे है थर्टी सिक्स, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में अधातु विद्युत की सुचालक है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी ग्रेफाइट। थर्टी सिक्स का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित किस श्रेणी में आदम का सेब अधिक पाया जाता है? तो ये होगा ऑप्शन डी किशोर लड़कों में।
अगला क्वेश्चन है थर्टी एट, इसमें पूछा गया है शुष्क बर्फ का रासायनिक नाम क्या है? तो ये होगा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन सी थर्टी एट का सही होगा। अगला है थर्टी नाइन, इसमें पूछा गया है सन 2020 से लेकर 2021 की उस महामारी का नाम बताइए जिसने विश्व भर के लोगों को प्रभावित किया। तो इससे तो आप भली भांति परिचित होंगे, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी कोविड नाइन्टीन। अगला क्वेश्चन है फोर्टी, इसमें पूछा गया है मानव शरीर के जठर रस में उपस्थित अम्ल का क्या नाम है? तो ये होगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। फोर्टी का सही ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी वन, इसमें पूछा गया है कुछ जीव वायु प्रदूषण के विभिन्न स्तरों के प्रति संवेदनशील होते हैं, इन्हें प्रदूषण सूचक के रूप में प्रयोग किया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा इस श्रेणी में आता है? तो ये होगा लाइकेन, ऑप्शन डी। फोर्टी वन का डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी टू, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित कौन सा धातु हवा और पानी के साथ उच्च प्रतिक्रियाशीलता के कारण मिट्टी के तेल में रखा जाता है? तो ये होगा ऑप्शन ए सोडियम। फोर्टी टू का ए सही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित किन क्षेत्रों में जीवाणुओं की भूमिका नहीं होती? तो ये होगा ऑप्शन डी तंबाकू और चाय उद्योग में। फोर्टी थ्री का सही ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन है एक विद्युत हीटर की घोषित शक्ति पंद्रह सौ वाट है, दस घंटे में कितनी ऊर्जा इस्तेमाल करेगा? तो ऑप्शन सी सही होगा पंद्रह हजार वाट। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, इसमें पूछा गया है यदि एक व्यक्ति दूर की वस्तुएं देखने में असमर्थ है तो वो निम्नलिखित में से कौन से दोष से ग्रसित होगा? तो ये होगा माइपोइया, निकट दृष्टि दोष से। सी सही होगा फोर्टी फाइव का। अगला हुआ फोर्टी सिक्स, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी हंसने वाली गैस के तौर पर जानी जाती है? तो ये होगा एन टू ओ। सी सही विकल्प होगा फोर्टी सिक्स का। अगला है फोर्टी सेवन, इसमें पूछा गया है किस रोग को जांचने के लिए बीडाल टेस्ट का प्रयोग किया जाता है? तो ये होगा टाइफाइड। फोर्टी सेवन का सही विकल्प होगा ए मियादी बुखार। आगे फोर्टी एट, इसमें पूछा गया है स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो स्टेथोस्कोप है ये करता है ध्वनि का परावर्तन पर काम। ऑप्शन बी फोर्टी एट का सही होगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, इसमें पूछा गया है प्रकाश का कौन सा रंग कांच के प्रिज्म से गुजरने पर सबसे कम विचलित होता है? तो फोर्टी नाइन का सही विकल्प होगा ऑप्शन ए लाल। अगला क्वेश्चन है पारिस्थितिकी तंत्र में निम्नलिखित में से क्या शामिल होता है? तो जो पारिस्थितिकी तंत्र है इसमें शामिल होता है जीवित प्राणी और निर्जीव वस्तुएं। ऑप्शन डी सही होगा फिफ्टी का। आगे है मैथमेटिक्स के क्वेश्चन, तो इन्हें देख लेते हैं। फिफ्टी वन का सही होगा ऑप्शन बी, फिफ्टी टू का होगा ऑप्शन डी, फिफ्टी थ्री का होगा ऑप्शन बी, फिफ्टी फोर का होगा ऑप्शन बी, फिफ्टी फाइव का होगा ऑप्शन डी, फिफ्टी सिक्स का होगा ऑप्शन ए, फिफ्टी सेवन का होगा ऑप्शन बी, फिफ्टी एट का होगा ऑप्शन सी, फिफ्टी नाइन का होगा ऑप्शन डी, सिक्सटी का होगा ऑप्शन ए, सिक्सटी वन का होगा ऑप्शन बी, सिक्सटी टू का होगा ऑप्शन सी, सिक्सटी जो थ्री है इसका होगा ऑप्शन बी, सिक्सटी फोर का होगा ऑप्शन सी, सिक्सटी फाइव का होगा ऑप्शन डी, सिक्सटी सिक्स का होगा ऑप्शन बी, सिक्सटी सेवन का होगा ऑप्शन ए, सिक्सटी एट का होगा ऑप्शन ए, सिक्सटी नाइन का होगा ऑप्शन ए, माफ़ करना सिक्सटी नाइन का ऑप्शन ए नहीं सी होगा, सिक्सटी नाइन का ऑप्शन सी। आगे है सेवेंटी, तो ये है एच पी जी के सेक्शन। तो यहाँ से हमने पीछे क्वेश्चन छोड़े थे उन्हें देख लेते हैं। तो ये था हिमाचल प्रदेश में अधिकतर वर्षा डैश से होती है, तो बताना है किससे होती है हिमाचल प्रदेश में अधिकतर वर्षा, तो ये होती है दक्षिण पश्चिमी मानसून से, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। अगला है इक्यासी, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश में मानसून वर्षा डैश महीनों में होती है, तो ये होती है ऑप्शन ए जून से सितंबर में। तो दोस्तों वीडियो के अंत में आपने बताना है कि जो हमारी आंसर की के आधार पर आपके कितने क्वेश्चन ठीक होते हैं, ठीक है ना। तो आप ऑफिशियल आंसर की का वेट भी करिए, हमारी आंसर की के आधार पर अपने नंबर बताइए कितने नंबर आपके बन रहे हैं। अगला है बयासी, निम्न में से कौन सा पेड़ चारे के लिए उपयुक्त माना जाता है, तो ये होगा ऑप्शन ए ब्यूल। तो जो प्रश्न है बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है, खासकर forest guard की परीक्षा में इसे पूछा जाता है अधिकतर बार। अगला क्वेश्चन है तिरासी, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस के तौर पर जानी जाती है, तो यहाँ पर बताना है कि विकल्प में कौन सी गैस है जो ग्रीन हाउस गैस के तौर पर भी जानी जाती है, तो सही ऑप्शन होना था ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है वातावरण में हानिकारक गैसों की वृद्धि जो जीव जंतुओं के स्वास्थ्य को हानि पहुंचाती है क्या क्या कहलाती है वो, तो वो कहलाती है वायु प्रदूषण। तो चौरासी का सही विकल्प होगा ए। तो आगे है पचासी, हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष कौन सा है, तो ये होगा ऑप्शन सी देवदार। डिस्कस करेंगे हिंदी सेक्शन को, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था, लिखने की रीति को क्या कहते हैं? तो जो लिखने की रीति को कहा जाता है तो ये हो जाएगा यहाँ पर विकल्प डी, वर्तनी। वर्तनी को लिखने का रूप कहा जाता है। मेरे अनुसार इसका सही उत्तर डी होना चाहिए। बाकी हम ऑफिशियल आंसर की पे देखेंगे क्या इसका क्या उत्तर दिया जाता है। जहाँ तक मुझे लगता है तो इसका सही आंसर डी ही होगा। अगला क्वेश्चन था सत्रह, इसमें पूछा गया था हर पंद्रह दिन बाद होने वाले के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। तो जो हर पंद्रह दिन बाद होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है पाक्षिक। पाक्षिक होता है पंद्रह दिन बाद होने वाला कोई भी चीज़, उत्सव या कुछ भी कह सकते हैं। जो साप्ताहिक होता है सप्ताह में एक बार, मासिक होता है महीने में एक बार और वार्षिक होता है वर्ष में एक बार। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर समझ गए होंगे क्या ये डी हो जाएगा। हाँ, फिर भी अगर आपको लगता है कि किसी उत्तर का, किसी प्रश्न का उत्तर गलत दिया गया है तो आप हमें बता सकते हैं, उसके बारे में हम अवश्य डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर अठारह, इसमें पूछा गया था आचार्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा। तो जो आचार्य है इसका एक स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? तो यहाँ पर सही उत्तर होना था विकल्प डी, विकल्प बी आचार्य, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, इसमें पूछा गया है हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है। तो जो हिंदी वर्णमाला है इसमें ग्यारह स्वर है और तैंतीस व्यंजन है। याद रखना है तैंतीस होंगे व्यंजन और प्रश्न के अनुसार सही उत्तर होगा डी, ग्यारह स्वर होंगे और तैंतीस व्यंजन होंगे, डी सही उत्तर होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है देवालय शब्द में कौन सी संधि का प्रयोग किया गया है? तो जो देवालय है यहाँ पर जो संधि होगी तो वो हो जाएगी विकल्प सी दीर्घ संधि, सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, अकर्मक और सकर्मक किसके दो भेद हैं? तो जो अकर्मक और सकर्मक होंगे ये दोनों ही क्रिया के भेद होंगे, यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा। तो जो ये ग्रामर का वीडियो रहेगा दोस्तों एलटी के लिए भी महत्वपूर्ण होने वाला है, चाहे एलटी टेट हो या कमीशन, सभी बच्चे इस वीडियो को अवश्य देखें। यहाँ से आपके बहुत से प्रश्न रिवाइज हो जाएंगे और परीक्षा के लिए ये महत्वपूर्ण वीडियो साबित होगी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बाईस है, इसमें पूछा गया है कि फल के रूप में आमर शब्द किस प्रकार का शब्द है। तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य ये है कि जो आम का तद्भव शब्द क्या होगा या आम को क्या कहा जाता है, तद्भव, देशज या तत्सम। तो जो आम होगा तो ये होगा विकल्प बी तद्भव। पहले जो आम को आमर कहा जाता था, संस्कृत में आम को आमर कहा जाता था, और जब हिंदी में आम शब्द को लिया गया तो ये आम ही रहा और ये तद्भव रूप होगा, यहाँ पर बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस वाक्य में दो या अधिक मुख्य या स्वतंत्र उपवाक्य हों उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर मुझे लगता है सही विकल्प ए होना चाहिए, संयुक्त वाक्य। अगला क्वेश्चन है चौबीस, इसमें पूछा गया है अनुराग शब्द का विलोम क्या होता है। तो जो अनुराग शब्द होगा इसका विलोम पूछा गया है तो ये हो जाएगा विराग, अनुराग का विराग विलोम होगा, सही विकल्प बी हो जाएगा यहाँ पर।
अगला क्वेश्चन था पच्चीस, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, इनमें से एक शुद्ध शब्द होगा कि वो कौन सा है। तो जो शुद्ध शब्द होगा यहाँ पर तो वो हो जाएगा विकल्प बी, अनुग्रहित, इस प्रकार से लिखा जाता है, बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर छब्बीस, इसमें पूछा गया है बादल शब्द में पर्यायवाची शब्द को ढूंढिए। जो बादल है इसका पर्यायवाची क्या होगा विकल्प के अनुसार, तो वो हो जाएगा विकल्प सी जलद, जलज नहीं जलद, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है सत्ताईस, इसमें पूछा गया है व का उच्चारण स्थान क्या होगा, तो इसका उच्चारण स्थान हो जाएगा विकल्प सी दंतोष्ठ्य, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, इसमें पूछा गया है हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है, तो जो हिंदी भाषा है ये लिखी जाती है आपकी देवनागरी लिपि में, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। तो दोस्तों आगे आने वाली है आपकी पुलिस की परीक्षा, तो उसके लिए भी ये सभी पार्ट्स बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। खासकर अगर हम बात करें हिंदी सेक्शन, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर कीजिएगा जो पुलिस की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप स्वयं भी पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को अवश्य देखिएगा। यहाँ हिंदी सेक्शन से बहुत से प्रश्न आपके रिपीट होंगे, देख लेना आप। आगे है ये सामान्य हिंदी से दो तीन प्रश्न पूछे गए थे। सामान्य हिंदी इसमें पूछा गया था उनतीस, रामचरितमानस की भाषा क्या है। तो जो महाकाव्य है रामचरितमानस, तो इसकी हमें भाषा बतानी है, तो ये हो जाएगी विकल्प ए अवधी भाषा। तो कई बार अगर आप पुलिस की तैयारी कर रहे हो वहाँ पर आपसे ये प्रश्न बन सकता है कि जो रामचरितमानस है किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये लिखा गया था तुलसीदास के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो पद्मावत महाकाव्य है ये किसकी रचना है, तो जो पद्मावत महाकाव्य है ये हो जाएगी मलिक मोहम्मद जायसी की रचना। दोस्तों याद रखिएगा किसकी रचना है, मलिक मोहम्मद जायसी की। और इसकी भाषा क्या है, तो इसकी भाषा भी अवधी ही हो जाएगी, ठीक है। इसके पश्चात जो सामान्य से प्रश्न और बनते हैं कि जो ग्यारह वर्ष का समय है ये किसकी कहानी है, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल की कहानी हो जाएगी। उसके पश्चात था उसने कहा, ये बहुत ही ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है कि जो उसने कहा था ये कहानी किसकी है, तो ये हो जाएगी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी। इसके पश्चात ये प्रश्न भी बनता है कि जो सूरदास हो गए, तुलसीदास हो गए, जायसी हो गए, ये किस काल से संबंध रखते थे, तो ये तीनों ही महाकवि रखते थे भक्ति काल से संबंध। तो कई बार ये भी पूछा जा सकता है कि जो सूर सरावली है ये किस, इसकी, इसके रचनाकार कौन होंगे, तो ये हो जाएंगे सूरदास। इस प्रकार की जो प्रमुख रचना है आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है तीस, यहाँ से मुझे एक प्रश्न याद आता है कि जो स्वयं को तूती ये हिंद किसने कहा था, तो स्वयं को तूती ये हिंद कहा था अमीर खुसरो ने। आपको याद रखना है, ये प्रश्न बन सकता है, स्वयं को तूती ये हिंद किसने कहा था, अमीर खुसरो ने। तो यहाँ पर प्रश्न है तूती बोलना मुहावरे का क्या अर्थ होगा, तो जो तूती बोलना मुहावरे का अर्थ होता है प्रभाव होना।
तो जैसा कि आपको पता ही होगा, बोलते हैं कि मुकेश का वहाँ पर तूती बोलते हैं, अर्थात मुकेश है जो मुकेश की वहाँ पर तूती बोलती है, तो अर्थात इसका ये मतलब होगा कि मुकेश का वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रभाव है। तो इस प्रकार यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा बी, तूती बोलने का अर्थ होगा प्रभाव होना।
तो जो यहाँ पर पहला प्रश्न है ये है, गिरी और पब्बर निम्नलिखित में से कौन सी नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो जो गिरी और पब्बर नदियाँ हैं तो बताना है कि ये किस नदी की सहायक नदियाँ हैं। तो विकल्प में था रावी, यमुना, सतलुज और ब्यास। तो मुझे आशा है कि अधिकतर बच्चों ने ये सही किया होगा, इसका सही उत्तर होना था यमुना। तो जो गिरी और पब्बर थी ये यमुना की सहायक नदियाँ थी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किस जिले में चंद्रताल झील स्थित है? तो ये प्रश्न भी उतना मुश्किल नहीं था, अधिकतर बच्चे इसे भी सही करके आए होंगे कि जो चंद्रताल झील थी ये लाहौल स्पीति में सही थी होगी। यहाँ पर सही विकल्प होना था ए, लाहौल स्पीति। अगर पूछा होता चंद्रनाहन तो वो शिमला में होनी थी। वैसे भी इसमें कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं थी, जो चंद्रताल और चंद्रनाहन में बच्चे कंफ्यूज होते हैं तो यहाँ पर शिमला कहीं नहीं दिया था, तो इसका सही उत्तर होना था लाहौल स्पीति। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पशु चिकित्सालय महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जो हिमाचल प्रदेश में चिकित्सा महाविद्यालय है ये बताना है कि किस जगह में स्थित है, तो ये हो जाएगा आपके पालमपुर में। यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मानव निर्मित कृत्रिम झील है? तो जो मानव निर्मित झील है तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाना था विकल्प बी, गोविंद सागर झील। तो जो गोविंद सागर है ये मानव निर्मित या कृत्रिम झील है, अर्थात सबसे बड़ी कृत्रिम झील है गोविंद सागर। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। तो ये प्रश्न भी हमने अपने जो पीछे हम डिस्कस करते थे संडे को जो भी एग्जाम होता था उनमें हमने ये सभी प्रश्न डिस्कस किए थे और ये प्रश्न भी वहाँ से रिपीटेड है। अगर आपने देखा होगा तो अवश्य आपको इसका लाभ मिला होगा। आगे है, आगे पूछा गया था वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो इस प्रश्न को भी हमने एक वीडियो में डिस्कस किया था। हाल ही में कोई परीक्षा हुई थी उसमें पूछा गया था कि जो शायद पंचायत सेक्रेटरी का एग्जाम था उसमें ये प्रश्न पूछा गया था कि हिमाचल प्रदेश का राज्यपाल कौन है वर्तमान में, तो उसमें हमने डिस्कस किया था कि श्री राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं। तो देखिए इस प्रकार ये वीडियोस देखने के आपको लाभ मिलते हैं। अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो वहाँ से बहुत से प्रश्न रिपीटेड हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बेमेल है? तो यहाँ पर जो जोड़ा बेमेल होगा तो वो होना था विकल्प डी, जो अल्पाइन चरागाह है ये आपके ऊना में नहीं है, तो यहाँ पर जो सही होगा तो वो डी होगा। बाकी देखते हैं, हिमाचल प्रदेश का अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान बिलासपुर में स्थापित होगा, ठीक है। विश्व प्रसिद्ध रुमाल ये आपकी चंबा का है। उसके पश्चात छोटी काशी ये मंडी को कहा जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से यहाँ पर सही विकल्प होना था डी।
अगला क्वेश्चन है, जिला ऊना और हमीरपुर निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियों के क्षेत्र में पाई जाती हैं? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी, शिवालिक। जो ऊना और हमीरपुर है ये शिवालिक क्षेत्र में पाए जाते हैं, यहाँ या यहाँ पर शिवालिक पहाड़ियाँ पाई जाती है, ये सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सतहत्तर, इजी प्रश्न है दोस्तों ये भी। हिमाचल प्रदेश का राज्य पशु निम्नलिखित में से कौन सा है? तो जो राज्य पशु होना था तो वो विकल्प डी होना था, बर्फानी तेंदुआ हिमाचल प्रदेश का राज्य पशु होगा, डी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? तो जो सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क स्थित होगा तो वो आपके सिरमौर में स्थित होगा, यहाँ पर सही विकल्प ए होना था, ठीक है ना।